नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास, काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार एंड काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल होने वाली है आप सब लोगों के लिए, because यहाँ पे एक कंपनी है जिसने यहाँ पे अपने स्टॉक का buyback अनाउंस किया है। Buyback का मतलब ये कि कंपनी अपने शेयर्स ओपन मार्केट यानी हम जैसे इन्वेस्टर्स से वापस खरीदेगी और जो वापस खरीदने का प्राइस है वो करंट स्टॉक प्राइस से 20% ज़्यादा है। मतलब अगर आज आप इस कंपनी के कुछ शेयर्स परचेज कर लेते हो तो जैसे ये कंपनी यहाँ पे buyback करेगी अपने स्टॉक्स को वापस ओपन मार्केट से, तो आपको डायरेक्ट अपने कैपिटल के ऊपर यहाँ पे 20% का प्रॉफिट हो जाने वाला है। दोस्तों ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो सकती है, थोड़ी बड़ी हो सकती है, लेकिन एट the and ये वाली वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट करके जाएगी, because इस वीडियो के अंदर जो इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करूंगा वो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल है यहाँ पे। तो इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप कर दोगे तो आप काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे, जो कि मैं नहीं चाहता आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत करना। पहले ही बता दूं, कंपनी फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। कंपनी के बैलेंस शीट्स मैं देख चुका हूँ एंड फाइनेंशियल्स और यहाँ पे फंडामेंटल्स तो आपके सामने भी दिखाऊंगा ही। कंपनी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, ये बात मैं आप लोगों को पहले ही बता देता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल्स जानते हैं इस कंपनी के बारे में। आप अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए आइए बताता हूं कौन सा है वो स्टॉक जिसने यहाँ पे buyback announced किया है 20% ज्यादा प्राइस पे मार्केट प्राइस से। दोस्तों इस कंपनी का नाम बता देने से पहले आपको इसके बारे में कुछ और चीज़ें क्लियर कर देता हूं, कुछ इसके पास्ट परफॉर्मेंस की बातें बता देता हूं एंड साथ ही साथ मैं यहाँ पे इसकी कुछ और फाइनेंशियल्स डेटा बता देता हूं। तो सबसे पहले बात करें तो कंपनी ने 2002 से लेकर 2022 तक यानी अप्रॉक्सीमेटली 20 सालों में कंपनी ने 1800% का रिटर्न दिखाया है हमें, मतलब पूरे 1800% का रिटर्न दिखाया है, जहाँ पे दो रुपये साठ पैसे प्राइस थी एंड अभी ऑलमोस्ट पचास रुपये की प्राइस है। ये तो हो गए पास्ट रिटर्न्स। अब बात कर लेते हैं इस कंपनी की परफॉर्मेंस की। तो 52 वीक लो है वो है 38.6 रुपीस का एंड 52 वीक हाई है यहाँ पे 93.6 रुपीस का। तो कंपनी का प्राइस अभी 52 वीक लो के पास है एंड ये काफ़ी अच्छा पॉइंट हो सकता है इसे बाय करने के लिए। एंड अगर आप buyback के पर्पज से कर रहे हैं तो ये तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा मौका है। बात करें अब कंपनी की फंडामेंटल्स की, तो कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है, माइक्रो कैप ही कह लीजिए, because 2051 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है कंपनी का। तो इसको हम एक मिनी कंपनी कह सकते हैं, एक मैक्रो कैप, एक स्मॉल कैप कंपनी कह सकते हैं। कंपनी का जो पी रेशियो है वो 11.11 का है, because 30 के नीचे पी रेशियो काफ़ी अच्छा माना जाता है, तो 10 के आसपास तो अमेजिंग होता है पी रेशियो। तो कंपनी का पी रेशियो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। पीबी रेशियो भी अच्छा है 1.71 का। इंडस्ट्री पी की बात करें तो 32.69 की। And debt to equity ratio की बात करें तो एक से नीचे अच्छा माना जाता है, जीरो के जितना पास होगा उतना अच्छा माना जाएगा। तो कंपनी का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 0.06 है। तो इसका मतलब ये है कि कंपनी यहाँ पे बिल्कुल डेट फ्री है, बस छोटा मोटा डेट है जो कभी भी कंपनी क्लियर कर सकती है। आरओई की बात करें तो 17.89 परसेंट का है, काफ़ी बढ़िया है। ईपीएस यहाँ पे 4.51 का है, dividend यील्ड यहाँ पे 0.50 परसेंट का है। बुक वैल्यू की बात करें तो 29.37 की एंड फेस वैल्यू यहाँ पे वन रुपीज़ की है। अब नज़र मार लेते हैं कुछ फाइनेंशियल्स पे। बात करें कंपनी के रेवेन्यू की 2018 से लेकर 2022 तक ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, तो 2018 में यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू 900 913 करोड़ का था। वहीं 2019 में 1000 करोड़ हो गया बढ़ के, 2020 के अंदर में यहाँ पे 1134 करोड़ हुआ, 2021 में भी बढ़ करके यहाँ पे 1376 करोड़ हुआ एंड 2022 अभी करंट ईयर के अंदर 1491 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने किया है। तो हर साल कंपनी यहाँ पे रेवेन्यू बढ़ा रही है, किसी भी साल में हमें यहाँ पे फ्लक्चुएशन नहीं देखने को मिला है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब बात करें प्रॉफिट की तो कंपनी ने 2018 से लेकर 2021 तक कंसिस्टेंट काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिया है, जहाँ पे 2018 के अंदर 33 करोड़ था, 19 के अंदर 76 करोड़ हुआ, 2020 के अंदर 117 करोड़ हुआ, 2021 के अंदर 236 करोड़ हुआ, वहीं 2022 के अंदर एक घट के 187 करोड़ हुआ। अब इसकी एक वजह है बिकॉज कंपनी ने थोड़ा एक्सपेंस किया था, अपना एक्सपेंसेस बढ़ाए थे कुछ एडवर्टीजमेंट वगैरह के पर्पज से, तो उस वजह से यहाँ पे रेवेन्यू सॉरी प्रॉफिट में थोड़ी सी गिरावट हमें देखने को मिली है कंपनी के। हालांकि रेवेन्यू काफ़ी अच्छा रहा है कंपनी का, तो प्रॉफिट गिरावट में है, लेकिन हाँ रिकवर कर जाएगा। बट अगर आप इसे यहाँ पे buyback के पर्पज से ले रहे हैं तो आपको रेवेन्यू में इतनी ध्यान देने की जरूरत नहीं है प्रॉफिट रेवेन्यू के अंदर। अब बात कर लेते हैं नेटवर्थ की, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नेटवर्थ की बात करें तो 2018 के अंदर 471 करोड़ थी, वही नेटवर्थ आज 2022 के अंदर 1202 करोड़ की है। तो नेटवर्थ आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑलमोस्ट ट्रिपल हो गई है पाँच सालों में, जो कि काफ़ी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग अच्छी कंपनी की निशानी है ये। बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो इसे कंपेयर करेंगे मार्च 2021 एंड मार्च 2022 से। तो मार्च 2021 में रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 48.32 परसेंट था, प्रमोटर्स के पास यहाँ पे 48.25 परसेंट था, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस भी थे यहाँ पे 3.34 परसेंट के, म्यूचुअल फंड्स यहाँ पे 0.09 परसेंट पे थे एंड अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस यहाँ पे इंक्लूडेड नहीं थे। अब बात करें मार्च 2022 से कंपेयर करें तो यहाँ पे प्रमोटर्स के पास 48.25 परसेंट हो गया, तो प्रमोटर्स ने यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली सेम ही है, लेकिन 0.1 परसेंट से यहाँ पे कुछ स्टेक घटाया है प्रमोटर्स ने। बात करें रिटेल इन्वेस्टर्स की तो रिटेल इन्वेस्टर्स ने यहाँ पे एक परसेंट से स्टेक कम किया है। वहीं बात करें अगर फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की तो यहाँ पे फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने 0.06 परसेंट से स्टेक अपना बढ़ाया है। म्यूचुअल फंड हाउसेस की बात करें तो म्यूचुअल फंड हाउसेस ने अप्रॉक्सीमेटली 0.4 परसेंट से स्टेक बढ़ाया है अपना एंड अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस यहाँ पे जीरो पे ही हैं। तो यहाँ पे बात करूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न्स तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखा रहे हैं कंपनी के share holding patterns and company भी ऑल ओवर फाइनेंशियल्स प्रॉफिटेबिलिटी में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिल रही है। अब मेन मुद्दे पे मुद्दे पे आते हैं हमारे buyback वाले एंड बात करते हैं buyback डिटेल्स की। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को buyback डिटेल्स दूंगा। तो जो नंबर ऑफ शेयर्स होने वाले हैं buyback के लिए वो होने वाले हैं एक करोड़ शेयर्स। तो एक करोड़ शेयर्स को यहाँ पे buyback किया जाएगा। जो buyback अमाउंट होने वाला है वो होने वाला है सिक्स थाउजेंड लैक्स का। जी हाँ दोस्तों, सिक्स थाउजेंड लैक्स का। एंड जो buyback प्राइस है जो कंपनी ने बोला है कि इस प्राइस पे हम शेयर्स को बाय बैक करेंगे आपसे, तो वो सिक्सटी रुपीज़ का है। कंपनी का current stock price forty nine point five rupees पे है, आप देख सकते हैं। एंड जो प्रीमियम यहाँ पे कंपनी शेयर होल्डर्स को पे करेगी स्टॉक्स को बाय बैक करने के लिए, वो करेगी यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का। मतलब सीधा सीधी बात है, यहाँ पे अब अगर आज पचास रुपए के शेयर्स खरीद लेते हो तो थोड़े टाइम बाद यहाँ पे कंपनी आपको बीस परसेंट ज़्यादा यानी साठ रुपए में आपका एक शेयर वापस लेगी। एक शेयर पे आपको बीस परसेंट का मुनाफा देखने को मिलेगा। तो आपकी ऑल ओवर कैपिटल यहाँ पे डायरेक्ट बीस परसेंट से बढ़ जाएगी। ओपन मार्केट से शेयर्स लिए जाएंगे, मतलब हम जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स से लिए जाएंगे। एक्स डेट यहाँ पे अभी अपकमिंग में है, जैसे ही एक्स डेट आएगी आप लोगों को मैं इंटीमेट कर दूंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जैसे ही एक्स डेट मिलेगी आप लोगों को मैं सबसे पहले बता दूंगा। तो अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करना, FinoMedia By Aarush को भी सब्सक्राइब करना जरूर से, बिकॉज यहाँ पे आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो में, टिल then bye.